और उत्तराखंड में मौसम ने एक बार फिर से करवट ली है। चार धाम की ऊंचाई पहाड़ियों पर बर्फबारी होने से ठंड में इजाफा हो गया है। वहीं केदारनाथ धाम में देर शाम जमकर बर्फबारी हुई। इस बीच सायकालीन आरती के लिए श्रद्धालुओं का हुजूम उमड़ा रहा। श्रद्धालु छाता लेकर पूजा करते नजर आए। वहीं धाम बर्फ से सराबोर नजर आया, जिसके चलते प्रमुख शहरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में तीन से पांच डिग्री सेल्सियस तक की गिरावट दर्ज की गई। इसी बीच केदारनाथ धाम में बर्फबारी के बीच श्रद्धालुओं के पहुंचने का सिलसिला जारी रहा। और केदारनाथ धाम में जिस तरह से बर्फबारी हुई और बावजूद इसके श्रद्धालु वहां पर बाबा केदारनाथ के दर्शन करने के लिए पहुंचे हुए थे, वो अपने आप में दिखाता है कि आखिर लोगों के मन में बाबा केदारनाथ के लिए कितनी श्रद्धा है। हालांकि उत्तराखंड में मौसम अब बदलता नजर आ रहा है, जहां अब धीरे-धीरे ठंड नजदीक आ रहा है, तो वहीं अब उत्तराखंड में भी मौसम ने करवट लेते हुए बर्फबारी शुरू हो चुकी है।